नमस्कार, मैं Ashutosh Kumar. Uri the surgical strike, Vicky Kaushal की फिल्म 27 सितंबर को अगर आपने इसका जो पहला ट्रेलर देखा होगा तो आपका जो रोंगटे है वो खड़े हो गए और हर भारतीय का सीना गर्व से चौड़ा हो गया था। और उसी मूवी का आपको दूसरा ट्रेलर आने वाला है 5 दिसंबर को, और उसी का एक छोटा सा टीजर कल रिलीज किया गया यूट्यूब पर, जिसमें दिखाया गया कैसे स्मोक आपको आया, उसके बीच से आपको Vicky Kausha निकलता है, लेकिन पीछे जो वॉइस ओवर है जो आपको Paresh Rawal का, वो काफ़ी शानदार है। ये देश अब चुप नहीं बैठेगा, ये घर में घुसेगा भी और मारेगा भी। आप जान रहे हैं कैसे 2016 में कायर आतंकियों ने हमारे आर्मी बेस कैंप, जो उरी आर्मी बेस कैंप है, उसमें हमारे 19 जवानों की आपको हत्या कर दी थी। और उसके बाद 29 सितंबर 2016 ऐतिहासिक दिन, जब भारतीय आर्मी पाकिस्तान के बॉर्डर में घुसती है और वहां पे जितने भी आर्मी बेस कैंप, आपको आतंकवादियों के बेस कैंप चल रहे थे, उसे उड़ाती है और वापस अपने बॉर्डर आ जाती है। ये हमारे देश, जो हमारे देश से बोलते बदल गया है, जो आपको इसमें बता रहा है कि कैसे हम लोगों ने इतनी युद्ध लड़ी आपको आ, पाकिस्तान से, लेकिन फिर भी हम लोग पहली बार कभी वार नहीं करते। लेकिन जो उरी की घटना थी उसके बाद ये करना बहुत ज़रूरी हो गया था और ये उसके बाद भारतीय सैनिकों ने किया और पूरे विश्व में आपको भारतीय सैनिकों का जौहर पूरे विश्व ने देखा। आपको बता दें ये मूवी 11 सितंबर को रिलीज होने वाली है, शानदार मूवी है और खासकर Vicky Kausha का रोल काफी शानदार है। अगर आपने 300 मूवी देखी है, जो किंग लियोनिडास का कैरेक्टर था जो आपको गिरार्ड बटलर ने किया था, वैसा ही कुछ लुक आपको इसमें आपको देखने को मिल रहा है Vicky Kausha का। शानदार मूवी है और बहुत इमोशनल मूवी है। और जो अब 5 सितंबर को ट्रेलर आएगा उसमें क्या खास है वो देखने वाली बात होगी, क्योंकि पहला जो ट्रेलर था वो लोगों के तो एक, एक अलग स्टैंडर्ड बना चुका है। और आने वाले अगर बात की जाए इन दस, दस एक दशक में तो कोई इतनी शानदार आर्मी फिल्म नहीं आई। बॉर्डर आई थी, बॉर्डर बहुत शानदार मूवी थी, और उसके बाद एक फिल्मों का आपको बहुत ट्रेंड रहा कि कोई बनाए आर्मी आर्मी पे फिल्म बनाए, लेकिन कोई भी फिल्म उस लेवल की नहीं बन पाई। लेकिन लग रहा है उरी जो फिल्म है वो बहुत ही शानदार लेवल की फिल्म बनने वाली है। आपको बता दें रॉनी स्क्रूवाला इस मूवी को प्रोड्यूस कर रहे हैं, आरएसवीपी उनका प्रोडक्शन हाउस है, और आदित्य धर आपको उनकी ये डेब्यूटेंट मूवी है, उन्होंने कहानी लिखी है और इसे डायरेक्ट किया है। आपको बता दें इससे पहले आदित्य धर कई फिल्मों के लिए गाने लिख चुके थे, कई की कहानियां लिख चुके थे, उनकी डेब्यूटेंट मूवी है। लेकिन आपको पहले भी जो इस मूवी के और कास्ट है आपको जान रहे हैं, इस मूवी में Paresh Rawal काम कर रहे हैं, Vicky Kausha काम कर रहे हैं, और लीडिंग एक्ट्रेस में आपको Yami Gautam है। Yami Gautam ने बहुत पहले कहा था जब उन्होंने फिल्म साइन की थी कि आदित्य धर ने बहुत ही शानदार रिसर्च किया है, उस फिल्म के लिए बहुत शानदार काम किया है। और जितना भी अभी तक सीन आया है बहुत ही काफ़ी इमोशनल। अगर आपने पहले ट्रेलर देखा होगा गौर से तो कैसे जो हमारे जवान है उनको जब श्रद्धांजलि दी जा रही थी तो कैसे वाइफ और बेटी आती है, जो आपको आपने पहले भी मीडिया में सीन देखा, जो रियल सीन है, कैसे आर्मी जवान की जो बेटी थी वो अपने पिताजी को आखिरी सलाम देते देते रोज आती है, वो सीन भी उस ट्रेलर में था। तो फिल्म काफ़ी शानदार है, हमारे इमोशनल लेवल के लिए आपको काफ़ी हाई कर देगी। अब देखना होगा 5 दिसंबर को जो आपको ट्रेलर आ रहा है उसमें क्या खास है, और ये मूवी जब 11 जनवरी को रिलीज होगी 2019 में तो लोगों को कितना पसंद आती है। तो हम लगातार उरी पर नजर बनाए रखेंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल InKhabar को सब्सक्राइब करें।